हाय फ्रेंड्स, cookwithnishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं instant Vada pav की रेसिपी। ये एकदम मुंबई स्टाइल में बनेंगे और बहुत ही टेस्टी होंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे ग्राइंडिंग जार। फिर मैं ले रही हूँ यहाँ पे अदरक, मिर्च और लहसुन। फिर इसके बाद मैं लूँगी वन टीस्पून साबुत सौंफ यानी कि खड़ी सौंफ। फिर मैं ले रही हूँ यहाँ पे खड़ी धनिया और थोड़ा सा हम लेंगे जीरा पाउडर और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो देखिए ये एकदम तैयार है और इसे हमें इसी तरीके से ग्रेट करना है, हल्का सा दरदरा। फिर हम लेंगे एक कप बेसन। बेसन को मैंने अच्छे से चाल लिया है। फिर मैं यहाँ पे लूँगी थोड़ा सा मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हल्दी पाउडर। फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून अजवाइन। अजवाइन को मैं अच्छे से हाथ पे डाल के क्रश कर लूँगी और फिर इसमें हम ऐड कर देंगे। फिर इसके बाद मैं ले रही हूँ यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। ध्यान रखेंगे कि नमक हम आगे भी डालेंगे, इसलिए थोड़ा कम ही ऐड करें। फिर इसके बाद मैं लूँगी वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। ध्यान रखें बेकिंग पाउडर ही डालें, बेकिंग सोडा नहीं, नहीं तो इससे हमारे वड़े ऑयली होंगे। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स करके थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छी तरीके से फेंट लेंगे कि इसमें बिल्कुल भी कोई गुठलियाँ ना पड़े, यानी कि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहना चाहिए। तो देखिए ये एकदम अच्छी तरीके से फेंट चुका है। फिर भी मैं इसे एक मिनट या डेढ़ मिनट तक और अच्छे से फेंट लूँगी कि एकदम फ्लफ़ी हो जाए। अब ये रेडी है। अब हम थोड़ा सा फ्राई पैन में तेल ऐड करेंगे। मैंने गैस ऑन कर दी है। फिर इसमें हम थोड़ा सा सरसों का दाना डालेंगे और थोड़ी सी हींग डालेंगे। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और जो मैंने मसाले ले रखे हैं उसे भी हम यहाँ पर ऐड करेंगे और सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और स्लो फ्लेम पे हम इसे एक मिनट तक अच्छी तरीके से पका लेंगे। तो देखिए एक मिनट पूरे हो चुके हैं। तो मैंने दो से तीन आलू उबाल के छील के इसे मैश करके ले लिया है। इसे हम इसमें डालेंगे और कम से कम एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से सारे चीज़ों को मिक्स करके हम अच्छे से इसे भी पका लेंगे, क्योंकि हमारी आलू ऑलरेडी उबली हुई है इसलिए इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। तो चलिए वड़े के लिए शेप दे देते हैं। आपको जो शेप पसंद है आप वो शेप चाहे चपटा या गोल बना सकते हैं। मैं गोल ही बना रही हूँ। तो देखिए मेरे सारे वड़े यहाँ रेडी हैं। हमारा तेल भी गर्म हो चुका है। अब जो हमने बैटर तैयार किया था उसमें हम अपने वड़े को डिप करेंगे और एक फॉक की मदद से हम इसे फ्राई करने के लिए तेल में डालेंगे। हमें जितने वड़े एक बार में डालने हैं हम इसी तरह से तेल में डालते जाएंगे।
फ्लेम को अपने मीडियम हाई रखें, ना ही स्लो और ना ही तेज करें। और एक बार मैं अपने सारे वड़ों को तेल में अच्छी तरीके से घुमा लेती हूँ। ध्यान रखें पलटना नहीं है, सिर्फ घुमाना है कि ये अच्छी तरीके से तेल में डिप हो जाएं। तो देखिए ये अच्छे से डिप हो चुके हैं। अब मैं इसे एक से डेढ़ मिनट बाद पलट दूंगी। तो चलिए हम इसे पलट लेते हैं। तो एक एक करके मैं धीरे धीरे सारे वड़ों को अच्छे से पलट लूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे वड़ों को अच्छी तरीके से पलट लिया है। अब दूसरी तरफ ही हम एक से डेढ़ मिनट होने देंगे। तो देखिए ये एकदम रेडी है। हमारे वड़े कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं। तो देखिए मैंने सारे वड़ों को तेल से बाहर निकाल लिया है। अब जो हरी मिर्च है हम इसी गरम तेल में इसे फ्राई कर लेंगे। ध्यान रखें बीच में से कट ज़रूर लगा दें मिर्च में। अब ये फ्राई हो चुकी है। अब इसे भी हम निकाल लेते हैं बाहर। तो देखिए हमारे वड़े कितने अच्छे हैं। तो चलिए चटनी बना लेते हैं लाल वाली। तो यहाँ मैंने रोस्ट करके मूंगफली के दाने ले लिए हैं, छिलके उतार लिए हैं और चार पाँच से छः मिर्च ले लिया और दो चार कली लहसुन की ले ली है। अब इसे हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो देखिए हमारी रेड वाली चटनी तैयार है। हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपने देखा होगा हर वड़े पाव वाले के पास ये चटनी होती ही है। तो चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं। तो पहले मैं पाव को ले लूँगी और हम चाहे नाइफ़ से भी इसे कट कर सकते हैं या बीच में से भी इसे इस तरह से फाड़ के हम इसमें पहले थोड़ी सी चटनी रखेंगे जो हमने पीस ली है। ये भी रख सकते हैं या आप ग्रीन चटनी भी बना के रख सकते हैं। फिर एक वड़ा लेके हम इसमें रखेंगे। फिर अगर आपको मिर्च पसंद है तो आप मिर्च रखिए, वरना आप मिर्च को स्किप कर सकते हैं। तो देखिए ये रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Bye bye.